सो दोस्तों, अगर आपके टीवी में कोई भी ऐप download nahi होता है, यानी कि जब भी आप play store में जाते हो किसी भी ऐप को डाउनलोड करने के लिए, तो वहाँ पे दोस्तों पेंडिंग लिख के आ जाता है। आप कितना भी वहाँ पे वेट करते हो पेंडिंग लिखा रहता है, बट वो इंस्टॉल यानी download nahi होता है। तो अगर ऐसी प्रॉब्लम आपके टीवी में है तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप इस प्रॉब्लम को कैसे solve kar sakte हो काफ़ी आसानी से। चलिए फिर दोस्तों शुरू करते हैं।
सो गाइज आप देख सकते हो जैसे कि मैं यहाँ पे हॉट स्टोर को डाउनलोड कर रहा था, बट यहाँ पे वो ऐसा ही पेंडिंग चलता रहता है। चलिए इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले तो हम यहाँ से बैक आएंगे। आपको सिंपल यहाँ पे चले आना है सेटिंग्स में। सो गाइज ये आप देख सकते हो साइड में आपको सेटिंग्स का ऑप्शन मिलता है, आप सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे, फिर आप नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको एक ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, ऐप्स पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे नीचे आएंगे, सी ऑल ऐप्स पे क्लिक करेंगे। इसमें आपको ढूंढ लेना है गूगल play store को। बेसिकली यहाँ पे जितने भी ऐप हैं सभी आएंगे। ये रहा गूगल play store, आपको इस पर क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे, अ, नीचे चले आना है, क्लियर डेटा मिल जाएगा, आप यहाँ पे क्लियर डेटा पे क्लिक करेंगे और, अ, यहाँ पे आप ओके करेंगे। फिर आप बैक आएंगे, यहाँ से बैक आने के बाद आप सबसे नीचे आएंगे, ऐसे शो सिस्टम ऐप्स पे क्लिक करेंगे। फिर आपको इसमें ढूंढ लेना है गूगल प्ले सर्विस को। तो यहाँ पे गूगल प्ले सर्विस ऐप आपको मिलेगा। तो मैं देख लेता हूँ, नीचे आऊँगा, नीचे तो गाइज ये रहा गूगल प्ले सर्विस, अभी आप इस पर क्लिक करेंगे। फिर उसी तरीके से यहाँ पे इसका भी क्लियर डेटा कर देंगे। तो आप यहाँ पे नीचे चले आओ, क्लियर ऑल डेटा का ऑप्शन आपको दिख रहा है, आप यहाँ पे सिंपल क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक करके ओके करके बैक चले आओ। अब बैक आना तो अभी आपका टीवी थोड़ा सा रिफ्रेश लेगा, थोड़ा सा लोडिंग लेगा, तो आप यहाँ पे थोड़ा सा वेट कर लेना। आप देख सकते हो ये थोड़ा सा रिफ्रेश हुआ है। तो चलिए जस्ट वन मिनट, ओके हाँ, तो ये, अ, ऐसा लोडिंग लेके ओपन हो जाएगा। अब आपको सिंपल यहाँ पे गूगल play store को ओपन करना है और आप किसी भी ऐप को डाउनलोड कर रहे हो उसको आप डाउनलोड करो। अब वो इंस्टॉल होगा और वहाँ पे पेंडिंग वगैरह कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। ओके, तो चलिए मैं आपको चेक करा देता हूँ। हमने यहाँ पे play store को ओपन कर लिया और यहाँ पे सर्च कर लेंगे। चलिए ये रहा हॉट स्टोर, अभी हम इस पर क्लिक करेंगे, इंस्टॉल पे क्लिक किए तो आप गाइस देख सकते हो यहाँ पे हॉट स्टोर डाउनलोड होना शुरू हो चुका है। अभी पहले जो पेंडिंग लिखा रहता था, download nahi होता था, वो प्रॉब्लम फिक्स हो चुका है। आप देख सकते हो सक्सेसफुली हॉट स्टोर डाउनलोड भी हो चुका है। ओके, तो गाइस इस तरीके से अगर आपके android smart tv में, अ, play store से यानी कोई भी ऐप download nahi होता है, डाउनलोडिंग install pending problem को आप इस तरीके से solve kar sakte हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करना। चलिए दोस्तों वीडियो को एंड करते हैं, हम आपसे मिलेंगे ऐसे ही नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।